हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel AK educational squad में स्वागत है। और फ्रेंड्स, जो आज का हमारा टॉपिक है वो है khelo India youth games 2021। ठीक है, 2021 तो ये टॉपिक है और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। यहाँ से हर परीक्षा में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है। अब गेम क्वेश्चन स्टार्ट होने से पहले हम इस पर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जो khelo India youth games हैं, इनकी शुरुआत जो है सन 2018 से हुई थी, ठीक है। और अभी तक ये जो हुए हैं, ये चार अभी तक संस्करण जो है, ये चौथा संस्करण था, यानी अभी तक चार बार हो चुका है। और प्रत्येक वर्ष प्रत्येक वर्ष गेम होते हैं ये, और जनवरी और फरवरी, प्रत्येक वर्ष की जनवरी और फरवरी में खेले जाते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। khelo India youth games 2021, ठीक है, 21-22 मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि 2000 जो है 18 में शुरू हुआ था, तो पहला 18 में हुआ, फिर 19 में हुआ, फिर 20 में हुआ, फिर 21 में होना था, लेकिन कोरोना की वजह से ये जो है 21 वाला गेम जो है ये 22 में हुआ है, ठीक है। तो जहाँ पर भी 21 का नाम लिया जाएगा तो आपको मतलब बाई बाईस वाले की बात करी जाती है, ठीक है। मतलब ये लिखा पढ़ी में इक्कीस ही आएगा, लेकिन हुआ कब है, बाईस में हुआ है, ठीक है। तो जहाँ पर भी इक्कीस की बात करी जाए तो समझ लेना कि जो बाईस में हुए हैं उन उन्हीं की बात करी जा रही है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या है हमारा पहला question. khelo India youth games 2021 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा, यानी विजेता राज्य कौन रहा, ये आपको बताना है, ठीक है। रिपीट करते हैं, khelo India youth games 2021 यानी जो 21 में 21 वाले थे वो 22 में हुए हैं, तो उसमें पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर कौन है, यानी विजेता कौन है, तो ये हमारी टीम हो जाएगी हरियाणा, ठीक है। हरियाणा टीम जो है ये विजेता है। और ये कुल कितने पदक जीते हैं मतलब हरियाणा ने, तो एक सौ सैंतीस पदक जीते हैं, ठीक है। <coughs> एक सौ सैंतीस कुल पदक जीते हैं। प्रश्न नंबर दो, चौथा khelo India youth games 2021 में प्रथम प्रथम, द्वितीय और तृतीय स्थान पर कौन कौन मतलब कौन कौन सी टीमें रही हैं, यानी टॉप थ्री में कौन कौन सी टीमें आती हैं, ठीक है। तो देखते हैं इसको, मतलब तो चौथे khelo India youth game में पहले स्थान पर कौन रहा है, तो ये रहा है हरियाणा, ठीक है, हरियाणा रहा है। और ये कितने टोटल पदक पाया है, तो इन्होंने पाए हैं एक सौ सैंतीस कुल पदक पाए हैं। कितने पाए हैं, एक सौ सैंतीस कुल पदक पाए हैं, जिसमें से बावन जो है गोल्ड हैं, ठीक है, यानी स्वर्ण पदक हैं, बावन जो है वो स्वर्ण पदक हैं, और थर्टी नाइन यानी उनतालीस जो हैं वो रजत पदक यानी सिल्वर मेडल हैं, ठीक है, रजत पदक हैं। और जो जिसमें से छियालीस जो हैं वो क्या हैं, ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक हैं, ठीक है। तो टोटल जो हरियाणा पहले नंबर पे टीम है वो टोटल पदक जीती है एक सौ सैंतीस, जिसमें से <clears throat> बावन पदक हैं गोल्ड और उनतालीस जो है वो सिल्वर यानी रजत पदक हैं, और जो कांस्य पदक की बात करी जाए तो छियालीस जो है कांस्य पदक जीतकर पहले स्थान पर रही है। टोटल हरियाणा ने टोटल एक सौ सैंतीस पदक जीते हैं, ठीक है। चलिए अब दूसरे नंबर पे देखते हैं कौन सी टीम रही है। तो दूसरे पर रही है महाराष्ट्र, ठीक है। दूसरे पर कौन सी टीम रही है? महाराष्ट्र रही है। टोटल इसने महाराष्ट्र ने 125 पदक जीते हैं, ठीक है, जिसमें से 45 जो है गोल्ड मेडल है यानी स्वर्ण पदक हैं, 40 जो है रजत पदक यानी सिल्वर मेडल हैं। रजत पदक कितने हैं? 40 हैं, और जो 40 ही ब्राउन्ज यानी कांस्य पदक हैं, ठीक है। तो टोटल 125 मतलब प्राप्त की है, जिसमें से 45 जो है गोल्ड हैं, 40 सिल्वर हैं और 40 ही ब्राउन्ज हैं, ठीक है। चलिए अगला देख, ये तीन नंबर पे देखते हैं क्या है। तीन नंबर पे हमारी जो टीम रही है वो कर्नाटक रही है। <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, तीन नंबर पे जो रही है वो कर्नाटक रही है, और कर्नाटक ने टोटल जो पदक जीते हैं वो सड़सठ यानी सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन यानी सड़सठ पदक जीते हैं, और जिसमें से बाईस जो है वो गोल्ड मेडल हैं यानी स्वर्ण पदक हैं बाईस, सत्रह जो हैं रजत पदक हैं, ठीक है, सत्रह क्या है रजत यानी सिल्वर मेडल हैं, और जो अट्ठाईस हैं वो ब्राउन्ज हैं, क्या है अट्ठाईस जो हैं ब्राउन्ज यानी कांस्य पदक हैं। तो एक बार रिपीट करते हैं, हरियाणा नंबर एक पर विजेता टीम रही है, पहले स्थान पर रही है, टोटल उसने पदक पाए हैं एक सौ सैंतीस, ठीक है, जिनमें से एक सौ बावन जो है गोल्ड हैं, उनतालीस सिल्वर हैं, छियालीस जो है कांस्य पदक हैं। दूसरे नंबर की बात करें महाराष्ट्र ही दूसरे नंबर पे टोटल पदक जीती है 125, जिनमें से 45 जो है गोल्ड मेडल हैं, 40 सिल्वर मेडल हैं और 40 ही ब्राउन्ज मेडल हैं। तीसरे नंबर पे जो टीम रही है वो रही है कर्नाटक, टोटल पदक जीती है कर्नाटक सड़सठ, जिसमें से 22 गोल्ड मेडल हैं, 17 कांस्य वो 17 जो है सिल्वर मेडल हैं, 28 जो है कांस्य यानी ब्राउन्ज मेडल हैं, ठीक है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन, प्रश्न नंबर तीन, चौथे चौथा khelo India youth games 2021 का आयोजन कहाँ हुआ, यानी जो 22 में हुए हैं, 21 वाले 22 में हुए हैं, उनका आयोजन कहाँ हुआ है? तो ये पंचकुला हरियाणा में हुआ है, ठीक है, पंचकुला हरियाणा में हुआ है। प्रश्न नंबर चार देखते हैं, पहला संस्करण कहाँ हुआ? <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, पहला संस्करण कहाँ हुआ है? तो ये हुआ है नई दिल्ली में, और कब हुआ था? सन 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी। तो पहला संस्करण था वो सन 2018 में नई दिल्ली में हुआ था। और नई दिल्ली में जो हुआ था, पहला पहली जो टीम विजेता थी इसकी, मतलब सन 2018 का जो गेम्स हुए थे, तो उनकी जो मतलब कौन सी टीम जीती थी उस गेम में, तो हरियाणा जो टीम जीती थी, ठीक है। <clears throat> हरियाणा जीती थी। और अगला देखते हैं, दूसरा संस्करण कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था पुणे महाराष्ट्र में, ठीक है, पुणे महाराष्ट्र में हुआ था। और कब हुआ था? 2019 में हुआ था। और इसकी जो टीम थी वो विजेता महाराष्ट्र जीती थी, ठीक है। पहला वाला हरियाणा, मतलब पहला वाला जो 18 में हुआ था वो हरियाणा जीती थी, दूसरा वाला महाराष्ट्र जीती थी। और तीसरा देखते हैं, तीसरा संस्करण कहाँ हुआ था? तो तीसरा संस्करण 2020 में हुआ था। और कहाँ हुआ था? गुवाहाटी में हुआ था, और गुवाहाटी असम में हुआ था। और ये भी जो थी, ये भी कौन जीता था? महाराष्ट्र ही जीती थी, ठीक है। अभी और साथ में एक साल का गैप हो गया है, यानी 21 वाले जो थे 22 में खेले गए हैं। तो जो चौथा संस्करण अभी हुआ है तो ये कहाँ हुआ है? तो ये सन 2022 में हुआ है, पंचकु पंचकुला हरियाणा में हुआ है। और इसको जीता किसने है? इसको हरियाणा ने जीता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर अभी तक चार संस्करण हुए हैं, चार में दो बार महाराष्ट्र जीती है, ठीक है, और दो बार हरियाणा जीती है। पहला वाला और चौथा वाला जो है हरियाणा जीती है, दूसरा और तीसरा वाला महाराष्ट्र जीती है, ठीक है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर पाँच है, आठ है, पांचवा संस्करण कहाँ होगा? अभी तक चार हो चुके हैं, अब जो पांचवा होगा तो कहाँ होगा? तो मध्य प्रदेश यानी भोपाल मध्य प्रदेश में होगा, ठीक है, भोपाल मध्य प्रदेश में होगा। प्रश्न नंबर नौ, khelo India youth games 2021 का आयोजन कब से कब तक चला? तो चार जून चार जून से और तेरह जून तक चला है। चार जून से तेरह जून तेरह जून 2022 तक चला है, यानी चार जून से स्टार्ट हुआ था और तेरह जून तक चला है, ठीक है। अगला प्रश्न नंबर दस है, khelo India youth games 2021 में किन पांच पारंपरिक खेलों को शामिल किया गया है? तो वो नए खेल कौन कौन से जिनको इस बार मतलब शामिल किया गया है चौथे संस्करण में? तो ये थे थांगटा, गतका, योग, मलखम्ब व कलरीपट्ट, ठीक है। थांगटा, गतका, योग, मलखम्ब व कलरीपट्ट, ये पांच गेम्स इनको शामिल किया है पांचों को, ठीक है। प्रश्न नंबर ग्यारह, khelo India youth games का पुराना नाम क्या था? तो जब इनकी शुरुआत हुई थी तो इनका नाम रखा गया था खेलो इंडिया स्कूल गेम्स, ठीक है, खेलो इंडिया स्कूल गेम्स, ठीक है, इनका नाम रखा गया था खेलो इंडिया स्कूल गेम्स। अगला देखते हैं, khelo India youth games 2021 का मुख्य आयोजन स्थल ताऊ देवीलाल खेल परिसर कहाँ है? ठीक है, khelo India youth games 2021 का मुख्य आयोजन स्थल ताऊ देवीलाल खेल परिसर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है पंचकुला हरियाणा में, ठीक है, कहाँ स्थित है? पंचकुला हरियाणा में। प्रश्न नंबर तेरह, khelo India youth games का मुख्य मुख्यालय कहाँ है? तो khelo India youth games का मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में है। प्रश्न नंबर चौदह, khelo India youth games की शुरुआत कब से हुई है? तो सन 2018 से हुई थी।
प्रश्न नंबर पंद्रह, 2018 में khelo India youth games कहाँ, सॉरी रिपीट करते हैं, 2018 में khelo India youth games का पहला संस्करण कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये नई दिल्ली में आयोजित आयोजित किया गया था और इसकी जो विजेता टीम रही थी वो हरियाणा रही थी। प्रश्न नंबर सोलह, khelo India youth games 2021 का आदर्श वाक्य क्या है? तो साथ में हैं हम, ठीक है, ये इसका आदर्श वाक्य है, क्या है? साथ में हैं हम, ठीक है। प्रश्न नंबर सत्रह, khelo India youth games 2021 में सबसे कम उम्र की भाग लेने वाली कबड्डी खिलाड़ी कौन सी हैं? <clears throat> तो ये हो जा हो जाएंगी एतु मंडल, एतु मंडल, और ये कबड्डी की प्लेयर हैं और इनकी जो सबसे कम उम्र की जो प्लेयर हैं तो इनकी जो उम्र है ये आठ वर्ष की है मात्र, ठीक है। कितने की हैं? ये आठ वर्ष की हैं और इनका जो खेल है वो कबड्डी है, ठीक है। <clears throat> प्रश्न नंबर अठारह देखते हैं और उससे पहले एक पॉइंट और देख लेते हैं हम। <clears throat> ये जो चौथा संस्करण हुआ है इसमें जो पहला पदक जीता है, यानी जो अभी चौथा संस्करण हुआ है इसमें जो पहला पदक जीता है, मतलब चौथे संस्करण का पहला पदक जो जीता है तो काजोल सरगर ने जीता है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण था, आ सकता है, तो इसीलिए मैंने सोचा आपको याद दिला दूं। जो पहले चौथा संस्करण है इसमें जो पहला स्वर्ण पदक जीता है तो काजोल सरगर ने जीता है और काजोल सरगर जो है भारत उत्तोलन से संबंधित हैं, मतलब इनका जो खेल है वो भारत उत्तोलन है और ये महाराष्ट्र की रहने वाली हैं, ठीक है। याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर अठारह देखते हैं, खेलो इंडिया योजना के तहत प्रतिभाशाली खिलाड़ियों को आठ वर्षों तक प्रतिवर्ष कितनी धनराशि वार्षिक वित्तीय सहायता दी जाती है या प्रदान की जाती है? तो पाँच लाख रुपए दी जाती है, ठीक है। <clears throat> प्रश्न नंबर उन्नीस, khelo India youth games जिसे हम शॉर्टकट में कहते हैं के आई वाई जी, यानी Khelo India youth games K I Y G का मुख्य मुख्य उद्देश्य था, ठीक है। khelo India youth games का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो ज़मीनी स्तर पर प्रतिभा की खोज करना, ठीक है, ज़मीनी स्तर पर प्रतिभा की खोज करना। और प्रश्न नंबर बीस जो है, khelo India youth games की शुरुआत किसने की, ठीक है, ये आपने हमें कमेंट में बताना है। क्वेश्चन नंबर बीस है, khelo India youth games की शुरुआत किसने करी है, ये आपको हमें कमेंट में बताना है, ठीक है। और फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए यदि अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन जरूर दबा देना। और उससे भी महत्वपूर्ण आपको बात बता दें, हमारे यूट्यूब चैनल पर 500 क्वेश्चन की physical education की 500 क्वेश्चन की, साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान की वीडियो पहले से अवेलेबल है, ठीक है। तो एक ही वीडियो में पाँच पाँच सौ क्वेश्चन की वीडियो मैंने पहले बना रखी है, यदि उसकी ज़रूरत हो आपको तो चैनल पर जाके आप उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। और इसी तरह के मैं रोज़ डेली वीडियो अपलोड करता रहता हूँ पर डे, और ख़ासकर physical education की। तो चलिए उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होता और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।